दोस्तों नमस्कार आज एक ऐसे विसे को लेकर हम आपके पास आ रहे हैं जिससे हर किसी को रूबरू होना होता है आप अपने दैनिंदन जीवन में कई ऐसे लोगों को देखते होंगे जो ठक जाते हैं ठकान क्या वास्तविक कोई चीज होती है आप गौर करिये आप दस से प हाल हो जाते हैं आप घर आकर विस्तर ढूंडते हैं या लंपसार हो जाना चाहते हैं कोई बिजनेस दुकान वगेरा से आता है और इतना ठका होता है कि पानी पीकर वहीं सो जाता है क्या यह ठकान सच में होती है लेकिन कई ऐसे लोग होते हैं जो तिन रात काम करते हैं फि क्या है थकान की असली वज़ा और किस तरह से हम इन सफल लोगों की तरह से उर्जवान बन सकते हैं वीडियो की अंत तक बने रहिएगा हम आपको एक एक विशे पर संदर्व इसंदर्व पर आपको बहुत डिटेल में बताने वाले हैं सबसे पहले तथे को समझिए जब आप कोई ओफिस का काम करके आते हैं ओफिस वर्क आप एक जगह बैठे हैं केवल आपने कंप्यूटर पर काम किया है लेकिन फिर भी आप ठक जाते हैं आप किसी दुकान पर गए आप दिन भर वहां बैठे हैं लेकिन फिर भी आप ठक जाते हैं बैठे हुए होने पर भी आप कुछ बात है कहीं कुछ उर्जा खर्च हो रही थी वहीं पर जब आप गौर करिए हमारे भाइबन जो भी हो किसी की विवाव आपकी घर परिवार का किसी का शादी हो आपके किसी मित्र की शादी हो आपने संगीत समहरों में या फिर बारात में एक घंटे दो घंटे तीन घं किया और उसके बाद भी कोई आकर बोलता है कि चलो भाई चलो तब बोलते हैं नहीं अभी रहने दो मज़ा आ रहा है आप पसीने से लत्पत हैं आपकी सारे अंग में पसीना ही पसीना अतर बतर आपके कपड़े पसीने से भींगे जा चुके हैं तोड़ा देर और कुछ लग अब हम सबसे पहले समझें की ठाकान होती क्यों है ठाकान का सीधा खेल है जो science या medical science हमें समझाता है हम आध्यात्मी की भी बात करेंगे अंद में लेकिन जो medical science कहता है कि जब आपमें किसी भी कारण outfit कमी हो जाती है आपके शरीर आपकी कोशिकाओं में वह आवश्यक्व उ science कैंद इस सारे व're कई सारें हैं जिसके रवह प्रथम है वा है पर्याप्त नीन का और अच्छी नीन का नव ओना जब आप देर से सोते हैं देर से सोच सोने काया मतलब 10 बजे भी विलंब है अगर आप quantity नहीं कि आप 8 गंटे 12 बजे सोकर या 10 बजे सोकर आप 6 बजे तक सो रहे हैं, 8 गंटे की नीन ले रहे हैं, 4 गंटे भी परियापते हैं अगर सही ढंग से नीन लिया जाए और जो हमारे bio clock के नुसार नीन का समय है वह रात को 9 बजे है, अगर आप 9, 7, 9, 9, 9 तक सो जा रहे ह तो जो नीन आएगी वह बहुत गहरी होगी, आप 2-3 बजे तक हो सकता है, आपकी नीन पूरी complete हो जाए, उसके आप आद भी आप दिन भर उर्जवान बने रह सकते हैं, तो जो सबसे जरूरी चीज है वह आपकी नीन है, दूसरा, पोशन तत्यों से भरपूर भोजन, जब आपके जीवन का एक आवस्यक अंग है, पानी ही आपको सब तरह की एनरजी दे सकता है, साथ में यह शरीर के detoxification का भी काम करता है, तो जब शरीर सही धंग से detoxified नहीं होगा, उसके विशैले तत्यों ठीक धंग से नहीं निकलेंगे, तो वह विशैले तत्यों आपके शरीर म वक्ति के द्वारा निर्मित, आपके द्वारा निर्मित गलत रहन सहन, जब आप गलत गलत चीजें देखते हैं, बहुत जादी एनरजी आप किसी चीज को देखने में लगाते हैं, टेलिविजन जब आप देखते हैं, जब आप मोबाइल में कोई चीज देखते हैं, बड बहुत समय आप ब्लू स्क्रीन को दे रहे हैं अर्थार टीवी मुवाइल बड़े पर्दों को दे रहे हैं तब आप अपनी बहुत जादी उर्जा खो रहे हैं और जब आप उर्जा खोएंगे देखते समय आपको हो सकता है अच्छा लगे आपका दो तीन घंटे का टाइम बास हो जाए लेकिन उसकी बाद जो आपको उर्जा होती है वह बहुत खराब होती है क्योंकि आपने उर्जा अपनी गवादी तो यह गलत संगत अपने द्वारा निर्मित या दूसरों के द्वारा आप दूसरे के द्वारा ऐसे किसी व्यक्ति के आप संपर्क में हैं जो गलत सलत काम करता है और उसके उर्जा का प्रभाव उसके चक्रों की उर्जा का प्रभाव आपको असर देता है अगर आप किसी अच्छे वक्ति के साथ रहते तो उसकी अच्छी उर्जा आपको मिलती है किसी आप निक्रिष्ट वक्ति के साथ रहते हैं जो चरित्र से खराब जो गलत सलत काम करता है तो उसकी उर्जा भी आपको दुशित कर सकती है और उससे आपको ठकान या कोई बीमारी जैसी होनी महसूस हो सकती है तो ठकान की ये मुख्य वजह थी जहां पर जो जरूरी है वह नीन पोशकततों से भरपूर घोजन में कमी आपकी संगत पानी की कमी मुख्य कारण इसके अलावा भी अन्यक कई कारण है किसी बीमारी का हो जाना साथ में आप जो काम कर रहे है वहापके मन मुताबिक ना होना मन मारकर आप वो काम कर रहे हो जिसकी वजह से जो मानसिक ठकान है आपकी शरीर पर वह अस्थर दिखाती है और मैंने अपने पहले जो आपकी रुची का नहीं है और उसे करना पड़ रहा हो तो आप उस काम को काम समझते हैं और जब किसी भी काम को काम समझा जाता है तो वहाँ थकान आ जाती है तो यह कुछ प्रमुक कारण है जिसकी वज़े से आप थकान महसूस कर सकते हैं अब थकान को दूर कैसे किया ज और ये बहुत सही है, जिसे हम आज अमल नहीं कर रहे हैं, वेब सिरीज, चल चित्र, लोगों से गब सब, आपके हाथ में जो जुनजुना है, स्टेटस देखना, सोशल मीडिया में रहना, फेस्बुक चलाना, बार-बार जाकर वाटसप चेक करना, इसकी वजह से आप उस सम नहीं होती है, जिसकी वजह से आपके नींद बाधित होती है, तो नियम बनाए, सोने से ठीक एक घंडे पहले, अठात अगर आपके सोने का समय नौ बज़े है, उसको साधे नौ दस मत करिए, उसको नौ ही रहने दीजे, तो अगर आपके सोने का समय नौ बज़े है, तो न यह मैसूस करेगा कि दिन है और जो आवश्यक हार्मोन है मेलाटोनिन नींद के लिए वह स्त्रावित नहीं होगी और आपकी नींद गहरी नहीं हो पाएगी तो सबसे पहला काम आपको नींद को गुरुमत्ता को सुधारने पर ध्यान देना है इतना ही आपने काम कर लिया तो संतुलित मातरा में नौन्वेज का सेवन करें फलों का सेवन करें सलाद का सेवन करें 25-30 से ज्यादा आयू के लिए अनाज उत्ना आवश्यक नहीं है अनाज बढ़ते बच्चों के लिए जिनकी उर्जा या जिनकी कारे प्रणाली ऐसी है जो दिन भर खेल में रहते हैं फ प्रोडक्ट का संतुलित रूप में सम्यक रूप में प्रयोग यह अभी आपके लिए काफी फाइदमंद हो जायेगा हरी सब्जियां पत्ते-दार सब्जियां इनका सेवन करिए मौसम के अनुसार गर्मियों का मौसम है तब हरी पत्तियों का सेवन वर्षाद के मौसम में हर कि हरी सबजियां आप कभी भी खा सकते हैं वह आपके लिए बहुत फायदमंद होगी पानी परियाप्त मात्रा में न तो बहुत अधिक न तो बहुत कम इस तरह से जब आप अपनी दिंचर्या को रखेंगे ठीक धंग से नीन लेंगे पोशक तत्तों से भरपूर भोजन लें अब हमने समझा कि ठकान लाने की वजह क्या है और ठकान दूर करें कैसे यह तो आपने समझ लिया यह तो आपको कहीं भी इंटरनेट पे कई आर्टिकल्स में मिल जाएंगे लेकिन आधुनिक शोधों की अगर हम माने जो हमारा वेद कई सालों से कहता आ रहा है अगर हम उस चीज़ पर ध्यान दे तब आप आजकल जो अधुनिक शोध हो रहे हैं वो हार्मोन्स पर बहुत जादा हो रहे है हार्मोन्स एक ऐसी चीज़ है जो आपका शरीर निर्मान करता हई से कहीं बाहर से नहीं लाया जा सकता आरटीफीसल जो हार्मोन दिए भी जाते हैं उसके परिणाम उटने सुखकारी नहीं है तो यह हार्मोन क्या है हार्मोन एक ऐसा रसायन है जो आपका शरीर निर्मित करता है जब आप अच्छे काम करते हैं अच्छे चरित्र में रहते हैं अच्छा ही अच्छा करते हैं तो आपके शरीर में जो अच्छे हार्मोन से जिसके नीद के लिए आवाश्यक हर्मोन है मेलाटोनिल वह रिलीज नहीं करता जिसकी वज़र से मुबाइल चलाने वाले लोगों के लिए उनकी नीद गहरी नहीं हो पाती है वहीं जो लोग मुबाइल से दूर रहते हैं उनकी नीद दो-दो घंटे धाड़ा घंटे की वे डीप स् सकते हैं आप जब इस तरह करके देखिए आप मुबाइल से दूरी बना कर देखिए टीवी से दूरी बना कर देखिए और अपने नीद की गुणवत्ता को ना पिए मैंने भी कई बार नापा है जहां पर मैंने च्छे घंटे-पांच घंटे की नीद ली है तो वहाँ ढ़ पहला काम तो यही करना है कि आपको अपने हार्मोन पर ध्यान देना है और आधनिक शोधों की हम माने तो यहां हार्मोन हमारे हर काम के लिए बहुत जरूरी होते हैं जब व्यक्तिक प्रेम में होता है तो प्रेम में जो फंक्सन होते हैं वे सारे हार्मोन की द्वारा नियं तब आपके शरीर में जो बैड हार्मोन है वह बनते हैं और उसकी लत आपको लगती है जो आपको उस समय तो मज़ा देती है लेकिन उसके शरीर पर और मन पर आपको विपरीत असर पड़ते हैं तब यह हार्मोन का खेल आपको समझना बहुत आवस्यक है फिर कैसे कुछ ऐसे जो भी सफल लोग हैं क्या है उनके सफलता का सूत्र वह सूत्र भी समझे और इसी हार्मोन के लेवल पर समझे हार्मोन को लेकर ही समझे जब आप किसी चीज के प्रेम में होते हैं सचिन तेंदुलकर का बैट पकड़कर क्रिश पर खड़ा होना वह उनका प्रेम था ज पनदटजी ट्रॉफी के फाइनल पर वहां क्रिकेट ग्राउंड पर होते हैं वहां वे सेंचूरी लगाते हैं, अमताब बचन कहते हैं कि मेरे भीतर कुछ होता है, यह सारा हार्मोन का खेल है, और यह हार्मोन को खेल का बनाने का काम जो है वहां अपका प्रेम है, अब यह प पती पतनी प्रेमी प्रेमी का कार नहीं है वहाँ आपके जीवन वहाँ आदर्सों के प्रती भी हो सकता है अमता बचन का अभिने जो उनका अपना आदर्स था वहाँ उनका प्रेम था सचिन तंदुलकर का क्रिकेट वहाँ उनका प्रेम था लता मंगेसकर का संगीत वहाँ उ इस काम को करने पर आपको 12-14 घंटे करने पर भी ठकान महसूस ना हो, वह काम आप समझ लिजे कि आप उस काम के प्रेम में हैं, और प्रेम अगर किसी भी चीज में नहीं है, किसी रिस्ते में प्रेम नहीं है, वहां रिस्ता कोई सा भी हो, प्रेमी प्रेमी का का हो, पती पतनी का हो, गुरु शिष्य का हो, कोई भी हो, अगर वहाँ प्रेम का अभाव है, तो वहाँ रिस्ता बोज बन जाता है, इसी प्रकार, जिस काम में प्रेम नहीं है, उस काम को आप समझ लिजे कि वहाँ काम हो जाता है, फिर उसमें बोज आना, बिलकुल एकदम शर्थ है, बोज आएगा ही, थकान आएगी ही, आईगी, आपको कोई ऐसा काम करने बोल दिया जाए, जहां आपको मन नहों, आप नहीं ठक जाते हैं, लेकिन जैसा मैं ने उधारन दिया, बारात में आप दो दो तिन तिन घंटे डांस कर लेते हैं, क्यों, क्योंकि वहाँ पर आपको होने हैं कोई भी होर्मोन कई नाम है डोपामाइनों सेराटोनिनों ऐसे कई नाम है उसकी व्याक्या पर हम नहीं जाएंगे लेकिन संचेप में जो सुत्र हुआ समझ लीजे कि आपको उस काम से प्रेम होना चाहिए और अगर वह काम किसी वजह से करना पड़ रहा है वहां कैसी कोई चीज होती ही नहीं है यह केवल और केवल एक मानसिक अवस्था है एक बच्चा पांच साल साथ साल का बच्चा जो मुबाइल के प्रभाव में नहीं गया है जो फिल्मों के प्रभाव में नहीं गया है वह कैसे उरजवान रहता है पुराने जमाने की लोग किस त कर दो ने उचते हुए कए देखेंगे deep काम ही काम करते हैं तो आपको ठवकांतूर करने की जो पहला सर्थ है काgel autobahn है वेज्ञानिक ड्रन से और अध्यातमिक ड नह्यकों हें अलग Dw contracts ्दो को और अध्यात carbon आपको नए आयामों की और ले जा सकती है तो जरूरत है हमें अपने जीवन में प्रेम को लाने की ठीक है आपने अच्छा पोशन कई लोग बहुत अच्छा पोशन भोजन लेते हैं आपने हर एक चीज का ध्यान रखते हैं ध्यान भी करते हैं सब कुछ करते हैं लेकिन कई बार उन्हें भी स्थकान जैसी बीमारी का सामना करना पड़ जाता है लेकिन ऐसे कई व्यक्ति हैं जो न तो पोशक भोजन ले रहे हैं न तो पर्याप मात्रा में पानी पी पा रहे हैं न तो उनकी नींद भी अच्छी से हो पा रहे हैं लेकिन केवल एक चीज़ जब उनके जीवन में आ जाता है वह प्रेम, प्रेम की कई रूप हैं, जिस रूप में भी वह आपके जीवन उनके सम्मुक आए, उसे तहे दिल से उसको हिंदय से लगाईए, उसे गले से लगाईए और उसकी उर्जा का उप्योग करके अपने हर का जब आप प्रेम में होते हैं, तब आपका जीवन, आपका रहन सहन बहुत अच्छा होने लग जाता है, जब आप प्रेम में होते हैं, तब आप जो घोजन बनाते हैं, ग्रेनी हो, वो कोई व्यक्ति हो, पूरुष हो, कोई भी हो, जब आप प्रेम भाव से कोई घोजन बन उसके मनोभाव पर रहती है तब आप इस सूक्ष्म तथ्य को समझिए जब आपके जीवन प्रेम महीं हो जाता है प्रेम के कई रूप हैं कई नाम हैं मैंने बस एक शब्द प्रेम लिया और वह प्रेम याने आनन सचिदानन जो आपको सही उर्जा दे जब आप इस तरह की उ टर्ष पर जाता है तब आपके शरी опыт में पर जाता है जब आपके शरीर में कुछ हर्मों स्अर्विय थे जेगह घ्या से पर जाते हैं उनका उन प्रेम में सभगे हैं और मिल dette लेकिन साथ ही और थे कुछ रसायन बनने लग जाते हैं, वह रसायन ही हार्मोन है, और वह हार्मोन आपको हर बिमारी से बचाकर रखेगा, आपको इतना उर्जावान बनाएगा, कि आप ठकेंगे नहीं, आप दिन में बिस्तर नहीं डूडेंगे, आप काम ही करते रहेंगे, जो भी आपके जीवन के लक्ष हैं जो प्रभु ने आपको दिया है जो जीवन का उद्दे से उसके प्रती लगे रहेंगे अभी सुक्ष मबातों को समझे कि थकान आम दूर कैसे करें थकान दूर ठीक है आपने भोजन अच्छा लिया नींद अच्छी ली पानी अच्छा पिया सब कुछ किया ले पिर कई मानसिक बिमारियों के तौर पर आएगा फिर कई शारिरिक बिमारियों के तौर पर आएगा और आपका जीवन रोग में हो जाएगा तब अभी भी समय है अगर आपकी यूंग्ड 25, 30, 35, 40 है तब भी आप सुधार ला सकते हैं चालिस के बाद सुधार लाना बहुत अभी इस वक्त को सुधारना चालो कर दे वर्तमान में रहना सीख जाए वर्तमान में रहने का यह मतलब नहीं जो हो रहा है अच्छा हो रहा है उसी में आनंदित रहिए नहीं उस वर्तमान में क्या चुनना है क्या मुझे करना है क्या नहीं करना है उस पर आपको ध्यान द पर जाती है फिर इस थकान को दूर करने का हम कुछ और एक उपाय बताते हैं जो आप ध्यान से सुनिए आप केवल और केवल 15 मिनट दीजिए अपने शारिक व्यायाम को जब आप व्यायाम करते हैं योग करते हैं तो भी आपके सरीर में अच्छे हॉर्मोन बनते हैं हमारे च वह करीब 40 मिनट का है यह 40 मिनट का ध्यान और 15 मिनट का आपको स्ट्रेचिंग व्यायाम यह केवल आप कर लेते हैं भले ही आप कितने ही ठके हुए क्यों ना हो आप एक नई उर्जा महसूस करेंगे लेकिन यह सब करने के बावजूद आपको करना क्या है यह समझे अपने जीवन में प्रेम को लाइए प्रेम को जब आप ले आएंगे ना तब आपको किसी चीज की जुरूरत नहीं पड़ेगी कोई फिजिकल एक्टिविटी करने की जुरूरत नहीं पड़ेगी अपने आपको फिट रखने के लिए आप इतने एक्टिव हो जाएंगे इतने एक और एक प्रेमी और एक प्रेमी का या एक सच्चा भग कभी उर्जा से खाली नहीं हो सकता इस तत्थे को समझ कर और ऐसे ही मत मानिये करके देखिए आपको जिस चीज से भी प्रेम है उसके प्रती पून समर्पित हो कर देखिए फिर आप इस वीडियो की तत्थेता को इसकी स बातों को शक करिए जितना से कर सकते हैं क्रिए और शक करने का एक ही रास्ता चीवन को जी कर देखिए। ऐसे ही मत मान लिजे कि यह बात बहुत सची है हमने कह दिया है तो बहुत या किसी ने कह दिया है तो यह बात सची होगी या ऐसे ही जुट लाइए मत कि यह सब जुट बोलते हैं फरजी लोग हैं इस तरह मत करिए अपना कर देखिए करके देखिए उधारन मैंने आपको बता आपको वह चीज अमल करनी होगी तो किसी ने बहुत लजीज वेंजन बनाया है तो उसको चकने चक कर ही आप उसकी लजीजता को पहचान पाएंगे उसकी स्वाधिशता को पहचान पाएंगे तब करके देखिए करके देखिए आप कभी ठकेंगे नहीं और इतनी उर्जा अ पहुत क्यों सकते हैं पाएंगे नहीं और बनाया स्वाध च으면ा बनायो प्राइंगे